Welcome to new lesson. अभी लास्ट के लेसन में आपने सीखा था कि कैसे हमने डायनामिक रीमार्केटिंग का सेटअप किया था, प्लस हमने सेटअप किया था अपना कन्वर्जन ट्रैकिंग। ठीक है, आज के लेसन में आप सीखोगे कि कैसे आप Enhanced Ecommerce का सेटअप कर सकते हो। Enhanced Ecommerce के सेटअप की हेल्प से आप अपने google एनालिटिक्स के अंदर देख सकते हो कि आपकी सेल कितने की हुई, कौन-कौन से प्रोडक्ट बिके, तो ये सारी इंफॉर्मेशन आप देख सकते हो। ठीक है जी। Enhanced Ecommerce का सेटअप करने के लिए आपको चाहिए होगा एक तो google टैग मैनेजर का अकाउंट, एक आपको चाहिए होगा google google एनालिटिक्स का अकाउंट, प्लस हमें एक वर्डप्रेस प्लगइन इंस्टॉल करना होगा जिसकी हेल्प से हम सारा ही काम करेंगे, राइट। तो नंबर वन काम हम क्या करेंगे, हम google टैग मैनेजर का अकाउंट बनाएंगे। तो यहाँ पे मैं google टैग मैनेजर पे हूँ, google टैग मैनेजर सर्च करोगे जैसे आप यहाँ पे आ जाओगे। देन मैं करता हूँ सिंपल क्रिएट अकाउंट और uh, मैं अपने वेबसाइट का यहाँ पे नाम दे देता हूँ, डब्ल्यू पी कोर्स लिख दिया मैंने। देन मैंने लिया यहाँ पे इंडिया, कंटेनर सेटअप लिख दो आप, डब्ल्यू पी कोर्स वेबसाइट का नाम लिख दो बेसिकली। और वेब पे हम कर रहे हैं तो हम यहाँ पे वेब ले लेंगे और हम करेंगे अगला क्रिएट। इसको यहाँ से हम कर लेंगे एक्सेप्ट। नॉर्मल प्रोसेस जो आप अभी तक कई बार देख चुके हो, परफेक्ट, राइट। अब इसको करेंगे क्लोज यहाँ से। अब हम जाएंगे अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड के अंदर, ठीक है जी, और हम जाएंगे अब प्लगइन्स के अंदर और एक हम नया प्लगइन इंस्टॉल करेंगे जिसकी हेल्प से हम ये काम करेंगे। ठीक है, तो हमने प्लगइन इंस्टॉल सर्च किया और यहाँ पे सर्च करो Google tag manager, right, Google tag manager. तो ये प्लगइन दिखेगा, Google tag manager by Thomas Geiger. Just install this plugin और इसको आप एक्टिवेट करो। ठीक है, अब इधर देखो नीचे आ गया होगा कहीं, देखो कहाँ पे आया, ये आ गया सेटिंग्स के अंदर google टैग मैनेजर। तो यहाँ चले जाओ और आपसे पूछ रहा है google टैग मैनेजर आईडी, तो आप google टैग मैनेजर पे जाओगे तो यहाँ पे देखो एक आपको आईडी दिख रही है, इस आईडी को कॉपी करना है हमें।
तो इसको करो कॉपी और इसको कर दो पेस्ट। ठीक है, जी टी एम एक बार चेक कर लेते हैं, C L R three, right, और इसे कर दो कोडलेस इंजेक्शन और इसे कर दो सेव चेंजेस। ठीक है, अब ध्यान से देखना, एक दो और हमें इसमें चेंज करने हैं। अब आप आओगे यहाँ पे वू कॉमर्स के अंदर, राइट, इधर देखो वू कॉमर्स, और वू कॉमर्स के अंदर आप आ जाओ सेटिंग्स के अंदर। ठीक है, वू कॉमर्स और वू कॉमर्स के अंदर आप आओ सेटिंग्स में, और इधर आप जाओ अब एडवांस पे, सॉरी यहाँ पे नहीं है वो ऑप्शन, वो ऑप्शन हमें वहीं पे मिलेगा। हम वापस आते हैं सेटिंग्स के अंदर और वापस जाते हैं google टैग मैनेजर के अंदर और इंटीग्रेशन पे जाना था हमें, हम सही जा रहे थे पहले। देन हम आएंगे यहाँ पे वू कॉमर्स के अंदर और यहाँ पे आ रहा है option track enhanced Ecommerce, तो इसको आप चेक कर दो। ठीक है जी, ट्रैक Enhanced Ecommerce जो है इसको आपको करना है चेक। ठीक है, मेक श्योर कि आपने track enhanced Ecommerce check किया हुआ है। अब देखो यहाँ पे ये बड़े सारे और भी नीचे ऑप्शन है, Google Ads रीमार्केटिंग, इसको भी आप अनेबल कर सकते हो। ठीक है, Google Ads रीमार्केटिंग इसको भी अनेबल कर दो और मेक श्योर कि आपने यहाँ पे Enhanced Ecommerce को सेटअप किया है। क्लासिक ई कॉमर्स को नहीं करना है सेटअप, आपको करना है Enhanced Ecommerce को सेटअप, राइट। और देन आपको नीचे कुछ भी टच नहीं करना है, cart as first checkout step, ये आपको नीचे कुछ नहीं चेक करना, जस्ट मेक श्योर कि आपने यहाँ पे Google Ads रीमार्केटिंग भी चेक कर दिया है और ये चेक कर दिया है। ठीक है, दैट्स इट, आपको इसे कर देना है सेव चेंजेस। ओके जी, अब एक बार दोबारा देख लेते हैं कि ऑप्शन अनेबल हो गया कि नहीं हो गया। वू कॉमर्स, हाँ अनेबल हो गया, track e commerce, enhanced e commerce और Google Ads रीमार्केटिंग। ठीक है, एक बार देख लेते हैं कोई और ऑप्शन तो नहीं है। Full category path, cart content in data layer, cart as first layer, track, नहीं, ठीक है, ठीक है जी, अनेबल हो गया इसमें। और यहाँ पे कुछ है नहीं, बेसिक डेटा में हमें कुछ, अ, करना नहीं है, इवेंट्स हमें, अ, कुछ करना नहीं है, स्क्रॉल ट्रैकिंग हमें यहाँ से करना नहीं, टैग है कुछ नहीं, डेटा लेयर का हमें यहाँ से कुछ करना नहीं, राइट, दैट्स इट। अब अगला काम क्या करोगे आप, अगला काम आप ये करोगे कि आप गूगल एनालिटिक्स का अकाउंट बनाओगे, ठीक है। गूगल एनालिटिक्स में जाओगे और अकाउंट बनाओगे। तो यहाँ पे मैंने सर्च किया हुआ है गूगल एनालिटिक्स और यहाँ पे मैं सेटअप करता हूँ गूगल एनालिटिक्स को और अकाउंट का नाम लिख देते हैं डब्ल्यू पी कोर्स और इसको नेक्स्ट कर दो, वेब है सही, और यहाँ से विजिट साइट यूआरएल कॉपी करते हैं और इसको करते हैं नेक्स्ट, इसको कर देते हैं डब्ल्यू पी कोर्स, इसको यहाँ पे कर दो एच टी टी पी एस और यहाँ से ये उड़ा दो। इंडस्ट्री में हम ले लेते हैं शॉपिंग है हमारा, तो शॉपिंग टाइम जोन ले लेते हैं इंडिया और कर देते हैं क्रिएट, और इसको भी कर देते हैं इंडिया और इसको यहाँ से कर लेते हैं एक्सेप्ट, एक्सेप्ट, इसको कर दो नो थैंक्स, ठीक है। अब आपको आना है अपने गूगल टैग मैनेजर पे, राइट। इसे एक बार पहले सबमिट कर देते हैं, इसको पब्लिश कर देते हैं। अब आप करोगे न्यू टैग, वापस आ जाओ वर्क स्पेस के अंदर और ऐड अ न्यू टैग और इसे लिख दो गूगल एनालिटिक्स और यहाँ पे लिखो tag Google analytics, universal analytics लेना है आपको, ठीक है जी। और सेलेक्ट सेटिंग वेरिएबल, यहाँ पे करोगे न्यू वेरिएबल और ये जो देखो ट्रैकिंग आईडी है, कहाँ गई आईडी, इसको करना है कॉपी एंड यहाँ कर देना है इसको पेस्ट, परफेक्ट है। एंड यहाँ पे इसको लिख दो जीए और इसको कर दो सेव, हो गया। अब जाओ यहाँ पे आप एडवांस सेटिंग में, ठीक है, एडवांस सेटिंग में आपको जाना है। वापस आते हैं, पेज व्यू हो गया हमारा। एडवांस सेटिंग में ई कॉमर्स का ऑप्शन आता है यहाँ पे, वो आ नहीं रहा है for some reason, it's not tag sequencing.
पेज व्यू हमारा यहाँ पे एकदम सही है। ओके, इसको चेक कर दो, आ गया, चेक कर दिया मैंने। Enable overriding setting and then go to more settings, और मोर सेटिंग्स में आ जाओ ई कॉमर्स। ई कॉमर्स में अनेबल Enhanced Ecommerce आ रहा है तो कर दो इसको ट्रू, ठीक है। Enhanced Ecommerce को ट्रू किया और इसको मैंने किया यूज डेटा लेयर, ठीक है। Enhanced Ecommerce को मैंने ट्रू किया एंड then मैंने किया यूज डेटा लेयर, ठीक है। बाकी को आपको कुछ नहीं करना है। मेक श्योर कि डेटा लेयर चेक्ड है, क्योंकि जो सारी इंफॉर्मेशन है वो जो हमने प्लगइन इंस्टॉल किया है वो डेटा लेयर से ही फेच करेगा, ठीक है। और आपको अब नीचे आना है, यहाँ तक आपको अब कुछ नहीं करना है। अब ट्रिगरिंग पे जाना है आपको और यहाँ पे आपको ले लेना है ऑल पेजेस, ठीक है। तो यहाँ पे गूगल एनालिटिक्स नाम लिखा, ट्रैकिंग टाइम भी लिया पेज व्यू, देन आपने कर दिया enable overriding setting, then enable enhanced e commerce feature, उसको आपने किया ट्रू, और यहाँ से आपने कर दिया यूज डेटा लेयर और इसको आपने कर दिया सेव, ठीक है। और इसको यहाँ से कर दो आप सबमिट और इसको कर दो आप यहाँ से पब्लिश और इसको आप कर दो यहाँ पे कंटिन्यू और आ जाओ वर्क स्पेस पे। अब एक काम आपको यहाँ पे करना है, आप अपने गूगल एनालिटिक्स में आओगे और यहाँ पे देखो आपको दिखेगा ई कॉमर्स सेटिंग्स, ठीक है। So go to e commerce settings, enable e commerce, इसको ऑन कर दो, ठीक है। इसको ऑन करके enable enhanced e commerce reporting को आप ऑन कर दो। चेकआउट लेबलिंग हमें डालने की जरूरत नहीं है एंड इसको आप कर दो सेव। हो गया सेव। अब अगर आप देखोगे अपने गूगल एनालिटिक्स के अंदर पूरी प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन आ जाएगी। देख रहे हो ई कॉमर्स के अंदर पूरी इंफॉर्मेशन आ जाएगी, प्रोडक्ट परफॉर्मेंस, सेल परफॉर्मेंस, आप पूरा देख सकते हो कि कौन सा प्रोडक्ट कितना बिक रहा है, कितनी किस प्रोडक्ट से सेल आ रही है, राइट। तो वो सारी इंफॉर्मेशन अब आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। तो बड़े ही इजीली तीन चार स्टेप में ये काम हो जाएगा। सबसे पहले आपको गूगल टैग मैनेजर का अकाउंट बनाना है, देन आपको एक प्लगइन इंस्टॉल करना है, देन गूगल टैग मैनेजर का आईडी उस प्लगइन के अंदर डालना है, देन मेक श्योर कि आप उसके, अ, इंटीग्रेशन में जाके आपने ट्रैक Enhanced Ecommerce को आपने ट्रैक किया हुआ है, राइट। आपने ट्रैक Enhanced Ecommerce इसको आपने कर दिया है अनेबल, और, अ, नीचे अगर आप चाहो तो आप रीमार्केटिंग टैग को भी अनेबल कर सकते हो, ठीक है।
और देन आपको वापस आना है टैग मैनेजर पे और आपको नया टैग सेटअप करना है। और देन हमने देखा कि google एनालिटिक्स का आपको कोड वहां पे डालना है और ई कॉमर्स जो हमने अनेबल किया और देन google एनालिटिक्स के अंदर जाके हमें ई कॉमर्स अनेबल करना है। उसके बाद आप सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है जी, so that's it from today's lesson. Thank you so much for watching this video.